की गैर कानूनी गिरफ्तारी हुई है, तब कौन सी रिट जारी करनी चाहिए? सवाल दोस्तों आपसे पूछ रहा है, अगर दोस्तों किसी को दोस्तों अरेस्ट किया गया है और दोस्तों इलीगल अरेस्ट किया गया है तो उस समय कोर्ट कौन सी रिट जारी करेगा? बंदी प्रत्यक्षीकरण, हैबिच कॉर्पस, अधिकार परीक्षा, क्यों वारंटो, परमादेश, मैंडमस और निषेध या प्रतिषेध प्रोहिबिशन, ये चार रिट आपके सामने लिखी है, ठीक है। पहली बात दोस्तों आपके रिट जारी करने का अधिकार किसके पास होता है आपके? वो होता है किसके पास में? वो आपके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है दोनों के पास में होता है, ठीक है। अगर पूछूँ आपसे सुप्रीम कोर्ट के पास वो कौन सा आर्टिकल है, तो आर्टिकल नंबर 32 जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है रिट जारी करने का अधिकार। अगर सो किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के द्वारा रेमेडीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन राइट के तौर पे आपके उसके जो मौलिक अधिकार हैं उनको वापस दिलाने की गारंटी प्रदान करता है। और इसके लिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट पाँच तरह की रिट जारी करता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आर्टिकल 32 दोस्तों क्या बोलता है? आर्टिकल 32 बोलता है अगर आपके केवल मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, सुप्रीम कोर्ट उसके एवज में आपके पाँच रिट जारी करेगा। और दोस्तों पाँच रिट कौन कौन सी होने वाली है? एक होगी हैबिच कॉर्पस दोस्तों, एक होगी अधिकार परीक्षा, एक परमादेश, एक प्रतिषेध दोस्तों, और एक नंबर पाँच कौन सी होगी? उत्प्रेषण होगी। ये पाँच रिट होने वाली है, इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वहीं दोस्तों अगर आपके हाई कोर्ट की बात करूँ आपसे, इसके पास आर्टिकल कौन सा है? इसके पास आर्टिकल है तो 26 आर्टिकल दोस्तों, और इसमें लिखा हुआ है कि अगर आपके मौलिक अधिकार और लीगल राइट, महत्वपूर्ण सवाल है, सुप्रीम कोर्ट अगर आपके मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है तो सुप्रीम कोर्ट जो है रिट जारी करता है, ठीक है। अगर दोस्तों आपके मौलिक अधिकार के साथ में अगर आपका अगर लीगल राइट्स का उल्लंघन हुआ हो तो सुप्रीम कोर्ट रिट जारी नहीं करेगा, केवल हाई कोर्ट दोस्तों इस कंडीशन में आपके रिट जारी करता है। तो मौलिक अधिकार प्लस कानूनी अधिकार लीगल राइट्स जो है इन दोनों के लिए रिट जारी करने की पावर किसके पास में, वो हाई कोर्ट के पास में, ठीक है। अब दोस्तों पाँच रिट आपके सामने होती है। पहली रिट का नाम आपके हैबिच कॉर्पस, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण से अर्थ है अगर दोस्तों किसी को गिरफ्तार किया है और उसे इलीगल गिरफ्तार किया है तो उस बंदी को कोर्ट के सामने प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित कीजिए, ये इसका नाम है, ठीक है। सो इसका अर्थ क्या है, बंदी को जो हिरासत में लिया गया है, बंदी को न्यायालय के सामने, सो न्यायालय के सामने 24 घंटों के अंदर, क्या 24 घंटे में सशरीर जो है प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित करवाना पड़ेगा। ये दोस्तों इस आपके रिट में होता है। तो अगर दोस्तों किसी को इलीगली अरेस्ट किया है तो उसको हैबिच कॉर्पस रिट जारी करेगा हाई कोर्ट उसके लिए, सुप्रीम कोर्ट उसके लिए, और 24 आवर्स 24 दोस्तों घंटे के अंदर जो है उसको प्रत्यक्ष करना पड़ेगा, उसको कोर्ट के सामने पेश करना पड़ेगा, ठीक है। सेकंड दोस्तों रिट है अधिकार परीक्षा। अगर दोस्तों कोई अधिकारी जो है आपके वो अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर काम करता है तो उसके लिए दोस्तों क्यों वारंट आपके जारी होता है, अधिकार क्षेत्र से बाहर, अधिकार क्षेत्र से बाहर काम करेगा, अगर उसको अधिकार क्षेत्र जो है उसका उल्लंघन कर देगा तो उसके लिए ये वाली जो है क्यू वारंटो रिट जारी होता है, ठीक है। थर्ड दोस्तों परमादेश पूछे हैं, अगर दोस्तों कोई अधिकारी काम ही नहीं करता है तो उसको परम आदेश देने के लिए कि हम आदेश देते हैं ये वाला काम आप कीजिए, ठीक है। तो हम आदेश देते हैं, क्या है, हम आदेश देते हैं, ये इसका अर्थ होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी दोस्तों दो रिट कौन कौन सी आपके, एक उत्प्रेषण और एक प्रतिषेध, आपके प्रोहिबिशन बोलते हैं इसको। ये तो दोनों रिट आपके अपर कोर्ट हमेशा लोअर कोर्ट के खिलाफ जो है जारी करता है, ठीक है। दोनों रिट किसके लिए, अपर कोर्ट, अपर कोर्ट जो है वो हमेशा जो लोअर कोर्ट होगा इसके खिलाफ जारी करेगा। और अभी दोस्तों हाल ही में ये सवाल आप चेक करना, अभी दोस्तों हाल ही में सवाल यूपीएससी ने अपना जो एग्जाम हुआ है सिविल सर्विस एग्जाम 2024 16 जून को जो हुआ है उसमें प्रतिषेध वाला सवाल पूछा गया था, उसमें पीटी के अंदर ये सवाल पूछा गया है। तो पाँच रिट है, ये रिट कहां पर लिखी हुई है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की रिट में दोस्तों क्या अंतर है, ये सारी बातें सवाल में। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा हमारा हैबियस कॉर्पस बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है, बंदी को कोर्ट के सामने 24 घंटे के अंदर सशरीर पेश कीजिए, ये इसका मतलब हो गया।